आपको बताते हैं चले कि कस्पा चुनावी में एक शराबी शराब पीकर इतने मस्त हो जाती हैं कि दुकानदार से सामान लेकर पैसे देने का ध्यान ही नहीं रहता और जब दुकानदार पैसे मांगते हैं तो उनसे गाली ग्लोच की जाती है और हाथा पाई करने से भी पीछे नहीं हटते ऐसा ही एक मामला कस्पा चुनावई का सामने आया है विजेपाल अपनी रोजी रोटी के लिए मॉमोस की ठेला लगाते हैं और हर रोज की तरह विजेपाल मॉमोस बेच रहा था तभी एक व्यक्ती ने पहले तो खुद मॉमोस खाय और पैक भी करवा लिए जब दुकानदार ने पैसे मांगे तो उससे गाली कलोच करने लगा और अभद्र भाईशा का प्रयोग करते हुए हाथा पाई भी करने लगा तभी उक्तरवी को पकड़ कर थाने लाया किया सारी घर्टना की जानकारे फ्रार्थी राजीश ने तहरीर दे कर थाना जुनावई को दी जहां ऐसा है ललित कुमार शर्मा को उनसे पूछताज के बाद अपना नाम जाजीश पुत्र कुरू निवासी रामनगर जनपत संभल बता है कि शराबी शराब पिकर कस्वा जुनावई में ऐसे ही बेवजा लोगों को प्रेशान करेंगे या थाना जुनावई पुलिस ऐसे लोगों पर सकती से पेशाएगी अपने जब मोमो उसके पैसे मांगे तो पैसे नहीं दिये आप से अपद्रता करने लगा